ओके तो ये है Infinity Glide N one twenty wireless earphone. तो आज इसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। और ये मैं यूज़ कर रहा हूँ ऑलमोस्ट तीन महीने हो गए। तो पूरा रिव्यू क्या कैसे है। और तीन महीने से यूज़ कर रहा हूँ तो मैं आपको फुल ऑन रिव्यू देता हूँ, क्या कितने में आपको ख़रीदना चाहिए, नहीं ख़रीदना चाहिए, साउंड क्वालिटी कैसी है, बिल्ड क्वालिटी है, सब कुछ बताता हूँ। तो देख लेते हैं सबसे पहले कि डिब्बे में क्या कुछ मिल जाता है। तो यहाँ पे infinity बाई हरमन लिखा हुआ है, और जो कि infinity हो गया, हरमन हो गया और JBL हो गया, सब मतलब चट्टे बट्टे एक ही चीज़ है। क्योंकि ये infinity अभी उन्होंने थोड़ा सा क्या बोलेंगे इसको, इकॉनमी रेट्स पे प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं जो कि थोड़े चीप हैं अगर कंपैरिजन में देखें हरमन या फिर JBL के। तो ये जो है दूसरी ऑडियंस को ध्यान पे रखते हुए बना है, और नीचे डीप बेस लिखा हुआ है, और ब्लूटूथ है, और यहाँ पे कनेक्टिविटी है, मैग्नेट है, सात घंटे का बैटरी बैकअप दिया हुआ है, और इधर कुछ खास ज्ञान नहीं है। बाकी मैं दिखा देता हूँ आपको यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, चार हज़ार रुपये, लेकिन ये मिलते हैं पंद्रह सौ, बारह सौ ऐसे कुछ। मैंने कितने का लिया, तो मैंने लिया था बिग बिलियन सेल पे, और ये मुझे पड़ा था नौ सौ रुपये का कुछ कार्ड वार्ड दुनियादारी लगा के, ठीक है। तो अभी ये सेल चल रही है, और कौन सी, रिपब्लिक डे सेल, इस पर आपको मिल जाएगा एक हज़ार रुपये का ईज़िली, ठीक है। तो अब ये मैं ओपन करता हूँ ये नीचे से, और मैं दिखाता हूँ आपको कि बॉक्स में क्या मिलता है। तो ये इसका बॉक्स है, और ये ऐसी प्लास्टिक मिल जाती है जो कि कोई मतलब नहीं है। दो पेयर ऑफ ईयर टिप्स अलग से मिल जाते हैं, और ये एक केबल दी हुई है यूएसबी तो माइक्रो यूएसबी, और ये यहाँ पे warning, user manual and warranty card, सब कुछ एक ही में है। तो ज़्यादा कागज़ नहीं खर्च किया उन्होंने। मेन अब मुद्दे पे आ जाते हैं कि ये कैसे मिलते हैं। तो ये यहाँ पे आप देखोगे नेक बैंड है, प्लास्टिक है, काफ़ी हल्का है और काफ़ी मजबूत समझ आता है। बहुत प्रीमियम क्वालिटी नहीं है, लेकिन बहुत चीप भी नहीं है। तो एक हज़ार के हिसाब से क्वालिटी ओके ओके है, गुड गुड है। यहाँ पे आपको कैमरा जूम कर लो तो हाँ, अरे <laughs> कैमरा जूम क्यों नहीं, हाँ, infinity की ब्रांडिंग मिल जाती है। यहाँ पे हेलो येलो टच है थोड़ा सा, ये जो कि अच्छा लग रहा है। और ये जो क्वालिटी है बहुत मतलब ऐसे ब्रेडेड टाइप वाली नहीं है, बट काफ़ी सॉलिड है। और तीन महीने से यूज़ कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। यहाँ पे ये आपको मेटल मिल जाएगा, ये आपको मेटल में मिलता है, यहाँ पे infinity का एक लोगो है, यहाँ पे फिर येलो टच दिया हुआ है। फिर ये आप हटा भी सकते हो ये चीज़, आपको रखना है रखो, नहीं रखना है नहीं रखो, पर्सनल प्रेफरेंस है। और ये यहाँ पे भी एक येलो टच मिलता है जो कि अच्छा लग रहा है। रेड टच भी आता है और ये येलो में भी आ रहा है, तो उनका अपना कलर कॉम्बिनेशन है। और ये मैग्नेट्स मिल जाते हैं, बट ये केवल मैग्नेट्स हैं, इनमें कोई फीचर इंक्लूडेड नहीं है लाइक वन प्लस के जो उन पे रहता है। तो दूसरी साइड के नेक बैंड पे आपको जो है पूरा रिमोट कंट्रोल मिल जाएगा। यहाँ पे तीन बटन हैं, एक वॉल्यूम प्लस और एक वॉल्यूम माइनस, ठीक है। और बीच में आपको एक बटन दी हुई है जिससे ऑन ऑफ होगा और इसी से आप कॉल उठा सकते हैं, गाना पॉज कर सकते हैं और कॉल कर भी सकते हैं। और वॉइस असिस्टेंट भी <laughs> एक्टिवेट होता है, बट वो कोई करता नहीं और कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। और यहीं पे आपको चार्जिंग के लिए एक माइक्रो यूएसबी का पोर्ट दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं बैटरी कितनी चलती है। तो बैटरी इसकी क्या है कि छः से सात घंटे चलती है और डिपेंड करता है कि आप किस वॉल्यूम पे सुन रहे हो, तो प्लेबैक टाइम ऐसा है। अब मेन बात जिसके लिए आप सुन रहे हो तो क्वालिटी वालिटी हो गई। एक हज़ार रुपये के अंदर जो साउंड क्वालिटी अब मिल रही है, जो साउंड की बेस है, जो ट्रबल्स हैं, जो वोकल्स हैं, मिड्स हैं, हाई हैं, वो सब जस्टिफाइड हैं। अगर एक हज़ार रुपये को देखते हो तो ऑसम मिल रहे हैं, मतलब इट्स अ गुड साउंड, ठीक है। कनेक्टिविटी में कोई इशू नहीं है, कनेक्टिविटी ऑसम है मतलब इसमें। अब इसके ये सब प्रोज़ हैं, ठीक है, एक हज़ार रुपये को मद्देनज़र रखते हुए। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ मैं बोलूँगा, अगर ये आपको एक हज़ार के ऊपर एक रुपये भी महंगा मिलता है, अगर ये ग्यारह सौ का मिलता है, बारह सौ का मिलता है, तो ये डिपेंड करता है कि आपको infinity लेना है कि नहीं लेना है। फिर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप infinity कतई मत लो, आप बॉट ले लो या फिर जो है थोड़े से पैसे लगा के वन प्लस का ख़रीद लो दो हज़ार वाला, ठीक है। बट हज़ार रुपये के अंदर इससे अच्छा कुछ नहीं मिल रहा है इस प्राइस में। अब मैं बता दूं कि अगर आप ये गेम वगैरह खेलने के लिए ले रहे हैं, like PUBG and all, PUBG ban है, बट फिर भी अगर गेम वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से ले रहे हो तो मैं बोलूँगा कि ये बेकार है। इसमें लो लेटेंसी मोड नहीं है, तो आपको साउंड में थोड़ा सा डिले मिलेगा जो कि दिक्कत करेगा। अब अगर आप ले रहे हो बाइक पे कॉलिंग के लिए तो इट्स गुड. अगर आप सॉन्ग सुनने के लिए ले रहे हो, जिम के लिए ले रहे हो, तो सॉन्ग के लिए सब कुछ एकदम बढ़िया है। लेकिन अगर कोई आप ऐसे यूज़ के लिए ले रहे हो जिस पे लो लेटेंसी का यूज़ है, तो फिर ये बेकार है, क्योंकि साउंड में डिले आ जाएगा। आप जो स्क्रीन पे विजुअल्स देख रहे होगे उससे जो है वॉइस थोड़ी सी डिले होके आएगी, तो वो वहाँ पे जो एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है। अब सीधे मुद्दे की बात, अगर ये आप देख रहे हो और अगर आपका मन हो रहा है लेने का, तो तभी देख रहे हो। तो मुद्दे की बात यह है कि आप इसे तब कंसीडर करिए अगर आप जो है हज़ार रुपये के अंदर ले रहे हैं, नौ सौ का पड़ रहा है, हज़ार का पड़ रहा है, मेरी तरफ से थम्सअप है। इन सारे पॉइंट्स को देखने के बाद बेस्ट ईयरफोन है, आपको रिग्रेट नहीं होगा, एक एक सिंगल पेन ही आपका यूज आ जाएगा, ख़राब नहीं होगा, लाइट वेट है, गले में आपको महसूस भी नहीं होता है, कंफर्टेबल है, फिटिंग अच्छी है, सब कुछ अच्छा है। एक हज़ार के अंदर नो इशू, तुरंत ख़रीद लो। एक हज़ार से ऊपर बहुत सारे इशू, कभी मत ख़रीदना, ठीक है। तो ये मेरा वर्डिक्ट है। और इसी के साथ जो है मैं ये बता <laughs> दूँ कि ये, हाँ मतलब मेन मुद्दे की बात बता रहा हूँ कि ये ये मेरा वर्डिक्ट है कि अगर आप हज़ार के अंदर मिल रहा है आप ख़रीद सकते हो, इन टर्म्स ऑफ कि आप देख लो कि लो लेटेंसी चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है। तो और बाकी हाँ, अब अभी इसकी मैं कनेक्टिविटी अगर आपको सुनवाऊँ, हाँ एक फ़ीचर जो इसका प्रो है वो मैं बताना चाहूँगा कि जैसे मेरे पास दो फ़ोन्स हैं तो मैं ऑलवेज़ जो है इसको कनेक्ट रखता हूँ दोनों फ़ोन से, तो कोई इशू नहीं है। एक फ़ोन पे आप गाना सुन रहे हो, दूसरे पे कॉल आएगी तो वो अपने आप गाना रुक जाएगा और आप कॉल रिसीव कर सकते हो, तो दो फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है। ये एक इसका प्रो पॉइंट है और काफ़ी अच्छा फीचर लगा, मैं हमेशा यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे पास दो फ़ोन होते हैं तो हमेशा एक ये फ़ीचर मैं बताना भूल गया था, तो ये फ़ीचर एक अच्छा है। बाकी अब मैं इसकी आवाज़ सुनवाऊँ आपको कि <laughs> यहाँ से अभी मैं कोई सॉन्ग प्ले करूँ और फिर आप सुनो उसको, तो कोई मतलब नहीं बनता, कुछ समझ नहीं आता किसी को, किसी को घंटा कुछ समझ नहीं आता कि क्या बज रहा है क्या नहीं बज रहा है, क्वालिटी कैसी है। लेकिन लोगों को क्या है ना कि सुन, तो इन माई वर्डिक्ट ये एकदम एक हज़ार के अंदर best sound quality, best features, best durability. मैं इससे एकदम बेहतरीन तरीके से निचोड़ के यूज़ कर रहा हूँ। रात में लगा के सो जाओ, बाइक पे यूज़ करो, मैं मोस्टली बाइक पे यूज़ करता हूँ और सब कुछ अच्छा है, सारे फीचर्स अच्छे हैं, लो लेटेंसी को छोड़ करके कनेक्टिविटी बेहतरीन है और म्यूज़िक प्लेबैक टाइम भी ठीक है, हाँ गुड है। बस ये है कि हज़ार के अंदर अगर लेना है तो आप कंसीडर कर सकते हो, हज़ार के अंदर नहीं लेना है तो आप कंसीडर नहीं कर सकते हो। और मतलब हज़ार के ऊपर लेना है तो कंसीडर मत करिएगा, हज़ार के अंदर एकदम थम्स अप है मेरी तरफ से, ज़रूर ख़रीदो, मतलब कोई इशू नहीं होगा, आपकी सिंगल पैनी भी वसूल हो जाएगी, नो दिक्कत। और इतना था इस वाली वीडियो में। अब आगे क्या है कि बाकी चीज़ें तो जाने दो, लेकिन हाँ एक कमेंट अगर कर दोगे तो थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाता है। तो अगर कुछ भी सही गलत अच्छा बुरा पूछना है या कमेंट करना है तो वो आप पूछ सकते हो, मैं सारे कमेंट्स के जवाब दे दूँगा, क्योंकि ऑब्वियस है मेरे चैनल में अभी इतना ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है, तो मैं सारे कमेंट्स के जवाब दे दूँगा। तो कोई भी अगर दिक्कत है तो आप पूछ सकते हो, नो इशू। अब मैं चलता हूँ, टाटा बाय बाय।